हाय दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे, आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। आज ही फिर एक नई क्लास के साथ हाजिर हैं और आज की क्लास आपकी घातांक की है। घातांक के पिछली वीडियो में आपने कुछ बेसिक्स फार्मूले पढ़े थे, आज हम फिर उसके आगे कंटिन्यू करते हैं। आओ बेसिक्स फार्मूले आपके फिर मैं एक बार याद दिला दूं कि जब बेस बराबर हों, दो मानों का हमें मल्टीप्लाई किया जाए पावर के रूप में, तो उनके पावर अलग अलग हो तो आपस में क्या होते हैं, उस समान बेस के साथ जुड़ जाते हैं। और बेस इक्वल हो और बीच में डिवाइड का चिन्ह हो तो उनके पावर आपस में घट जाते हैं। और यहाँ पे क्या हो, पावर इक्वल हो, बेस अलग अलग हो आपके, अगर बीच में डिवाइड का चिन्ह है तो ये पावर जो होता है इन दोनों अलग अलग बेसों के होल पावर हो जाता है और मल्टीप्लाई होता है तो उनके होल मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई के बाद हो जाता है। और एक्स टू दी पावर कोई चीज़ माइनस में है तो उन्हें वन अपान कर दीजिए, वो हो जाएगा प्लस में। अगर कोई चीज़ बटे में है और उनका पावर माइनस में है तो उनके मान को अगर पलट देंगे तो उसका पावर क्या हो जाएगा, प्लस में। और किसी चीज़ के पावर अगर जीरो हो तो उसका मान हमेशा एक आता है, क्यों न वो सौ के पावर जीरो हो तो भी एक मान होगा। ये पिछले वीडियो में आपको बताया गया था, इस पर आपको सवाल भी लगवाए गए थे। आज फिर हम देखते हैं और आज के सवाल जो हम लेके आए हैं दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पहला ही ऐसा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि जो कि आपके एग्जाम में आता है तो काफ़ी समय ले लेता है और आपको लगाने में बहुत ही प्रॉब्लम होती है। लेकिन आज हम फिर इस सवाल को बेसिक्स से देखेंगे और उसके बाद ट्रिक भी जानेंगे, तो वीडियो में बने रहिए, लास्ट तक देखिए, आपको अच्छे अच्छे सवाल आज मिलेंगे और उनके अच्छी अच्छी ट्रिक भी मिलेगी। आइए दोस्तों, ये रहा आज का आपका पहला सवाल। दिया है कि टू के power x is equal to three के power y is equal to बारह के पावर जेड हो तो एक्स वाई और जेड में संबंध क्या है, एक्स वाई जेड में संबंध क्या है। अभी बेसिक से लगाते हैं दोस्तों। देखिए टू के पावर एक्स दिया है इज इक्वल टू थ्री के पावर वाई दिया है इज इक्वल टू ट्वेल्व के पावर जेड दिया है। सबके बराबर आप मान लीजिए के, सभी आपस में बराबर हैं तो सबके बराबर क्या मान लिया के, और प्रत्येक को के के बराबर करिए तो टू के power x is equal to k कर दें। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जब कभी होता है एक्स स्क्वायर बराबर क्या होता है, दो होता है, तो आप कहते हैं एक्स बराबर करणी में दो। इस करणी में दो का मतलब क्या होता है दोस्तों, मैंने पहले भी करणी चैप्टर में आपको समझाया है कि, कि कोई चीज़ करणी के अंदर उसका मतलब होता है कि दो के पावर जो इसके मुंह पे है वही एक बटा होता है, इसके मुंह पे कुछ नहीं है तो दो है। मतलब इसी चीज़ को ध्यान से देखिए, इसको जो हमको लिखे हैं एक्स बराबर लिख सकते हैं दो के पावर, ये पावर इधर जाके क्या हो जाता है, बटे में हो जाता है। मतलब ये पावर जो इधर वाला इधर वाला जब इधर जाता है, पावर हटाते हैं तो इधर जाके इसके पावर लगता है तो वही एक बटा करके हो जाता है। सेम इसी बात का हमको यहाँ पे उपयोग करना है कि टू के पावर एक्स है, अगर इस एक्स को हटाते हैं टू बराबर अगर मान निकालें तो के के पावर जाएगा, ये वन अपान क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा दोस्तों। इसी प्रकार इसको पहला इक्वेशन मान लीजिए। अब ये है थ्री के पावर वाई, ये टू है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों ये क्या है, टू है। अब थ्री के पावर वाई है इज इक्वल टू आप क्या मान लेंगे के, तो यहाँ से थ्री इज इक्वल टू क्या मिल जाएगा के के power one upon y, equation आपका क्या हो जाएगा सेकेंड। इसी प्रकार दोस्तों हम अगर 12 को पकड़ लें, 12 के power z is equal to k, तो यहाँ मिलेगा 12 इज इक्वल टू के के पावर क्या मिल जाएगा दोस्तों वन अपान जेड मिलेगा, one upon z, equation third मान लें, ठीक है। अब यहां पर जो बात आप देखना है, अपने समीकरण तीन को पकड़ लीजिए। आपने जो समीकरण बनाए हैं इस तीन को पकड़ लीजिए कि 12 बराबर आपका आया है k के पावर वन अपान जेड। ये जो आपका समीकरण तीन आया है इसी को पकड़ लीजिए। अब क्या करिए आप इस 12 का फैक्टर करिए तो लिखेंगे क्या तीन गुणते चार बराबर k के power one upon z. Factor जब भी करना है तो हमें ध्यान देना है कि जो यहाँ पे मान दिया गया है इसी के फॉर्म में तोड़े। देखिए तीन तो मिल रहा है लेकिन दो यहाँ पे, तो चार को हम दो के पावर के रूप में लिख सकते हैं, दो के पावर क्या लिख दें दो, यहाँ पे बराबर हो जाएगा k के पावर वन अपान जेड। ध्यान दीजिएगा। अब हम क्या करें, समीकरण एक और समीकरण दो से तीन का मान देखिए हमको पता है, समीकरण एक के के पावर एक, दो का मान भी हमको पता है, यहाँ पे के के पावर एक बटा मान रख देते हैं, तीन का क्या के के पावर वन अपान वाई, के के पावर वन अपान, और दो का मान क्या है के के पावर वन अपान एक्स, लेकिन ऑलरेडी यहाँ पे दो है इसलिए दो अपान एक्स हो जाएगा, होगा वन अपान एक्स होगा, लेकिन ऑलरेडी यहाँ पे है तो दो अपान एक्स और इज इक्वल टू के के पावर क्या हो जाएगा वन अपान जेड। समझ पा रहे होंगे वन अपान जेड। अब ध्यान दीजिए बीच में मल्टीप्लाई का चिन्ह है, दोनों बेस एक ही है तो पावर आपस में क्या होगा जुड़ जाएगा। आप देख रहे हैं पावर आपस में क्या होगा जुड़, तो के के पावर हो जाएगा one upon y plus two upon x is equal to क्या मिलेगा के के पावर वन अपान जेड। हमने बताया था बीच में अगर बराबर का चिन्ह हो, दोनों तरफ इनके बेस बराबर होते हैं तो पावर आपस में बराबर हो जाते हैं, यदि पावर बराबर होते हैं तो बेस बराबर हो जाते हैं, लेकिन यहाँ तो बेस बराबर इसलिए पावर बराबर हो जाएगा one upon y plus two upon x is equal to one upon z. यही आपका एक्स वाई जेड में संबंध निकल के आया दोस्तों। एक बटा वाई धन दो बटा एक्स बराबर एक बटा जेड, यही एक्स वाई जेड में आपका संबंध आया। डायरेक्ट आपके टेट सुपर टेट में आए हुए हैं, 2017 के सुपर टेट जो हुए थे 18 में, उस क्वेश्चन उस उसमें ये क्वेश्चन आया हुआ है और जबरदस्त क्वेश्चन है। आइए इसको हम इतना बड़ा न लगा करके कैसे साठ हम दो सेकंड में इसका जवाब दे पाते हैं, हम ये भी आपको सिखाते हैं दोस्तों। आइए देखिए दोस्तों इसी क्वेश्चन को हम कैसे बहुत जल्दी लगाएंगे। देखिए हमको जो मान दिया हुआ है यहाँ पर, जो बड़ा वाला मान दिया हुआ है जैसे 12 के पावर जेड है, इसको पकड़ लीजिए, 12 के पावर जेड को पकड़ लिया। अब इस 12 का हमको क्या करना है, फैक्टर कर देते हैं। 12 का फैक्टर करेंगे तीन गुणते चार, और हमने पहले भी बताया इसको ऐसा तोड़ेंगे जो हमको दिया गया है, तो तीन तो ठीक है लेकिन चार को दो, दो के पावर दो लिख सकते हैं क्योंकि हमें यहाँ दो की ज़रूरत है। अब ये कि यहाँ बारह के पावर आपका जेड है, कुछ नहीं अब करना है दोस्तों, यहाँ पे जो पावर दिया गया है एक बटा कर दीजिए, यहां पर जो पावर दिया है उतना बटा जो यहां पे दिया गया है इसका पावर वो कर दीजिए। जैसे 12 के पावर यहां जेड था तो एक बटा जेड हो गया, और तीन का यहाँ पे पावर क्या वाई है तो एक बटा वाई हो गया। यहाँ पे दो का पावर क्या है एक्स है, तो इस दो के बटे क्या हो जाएगा एक्स। ये आपका आंसर है दोस्तों, चुटकियों में ये आंसर है। नहीं समझ में आया? आइए एक और क्वेश्चन देखते हैं जरा, उसमें समझ में आ जाएगा। दोस्तों उसी चीज को आइए इस ट्रिक में समझने की कोशिश करते हैं, इस क्वेश्चन में उस ट्रिक को समझने की कोशिश करते हैं। आइए दोस्तों अब इस क्वेश्चन में उस ट्रिक को अप्लाई करने की कोशिश की। हमने बोला था कि बड़ा मान ले लीजिए, तो 40 के पावर आपने जेड ले लिया। अब 40 का फैक्टर करेंगे 2 और 5 के फॉर्म में, तो 8 25 40 होता है, कर लेंगे बिल्कुल आराम से, कोई दिक्कत तो होगी नहीं। 40 के पावर जेड रहने दीजिए, यहाँ पे इसको लिख सकते हैं 2 के पावर 3, इसको लिख सकते हैं 5 के पावर 1। आइए आपका आंसर हो गया। ये जो पावर दिया गया इसको एक बटा क्या कर लीजिए जेड, यहाँ पर तीन बटा तीन, यहाँ पे 2 का पावर क्या दिया है एक्स, यहाँ पे 1, यहाँ पे 5 का पावर क्या दिया गया है वाई। ये रहा एक्स वाई जेड में आपका दोस्तों संबंध। एक लाइन में चुटकियों में आंसर निकल गया ना। तो हम उम्मीद करते हैं दोस्तों ये बात आपको समझ में आई होगी। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही कुछ और करणी के ट्रिक को लेकर के आएंगे और करणी के चैप्टर को आसान बनाएंगे। आपके कमेंट का हमें बेसब्री से इंतज़ार रहता है। हम बहुत उम्मीद करते हैं कि आपके कमेंट आएंगे, गलत हो या सही हो, जो भी आपको समझ में आता है कमेंट करिए। कमेंट से ही आपके हमारे अंदर भी कुछ सुधार होंगे, ठीक है। तो आप बराबर अपने कमेंट करते रहिए, वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो भी बताते रहिए, ताकि हम आगे और मेहनत से काम कर सकें। आज के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद।